दोस्तों YouTube पर 2023 में कम दिनों में आपको सक्सेस कैसे मिलेगा? दोस्तों मैं एक न्यू यूट्यूबर नहीं हूँ, तीन साल से मेरा YouTube से अर्निंग हो रहा है। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर मेरा पुराना चैनल की लिंक है, आप लोग जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ ये पांच पॉइंट आप लोगों को मैं शेयर करने वाला हूं, जिस पॉइंट के थ्रू आप कम दिनों में YouTube पर आपको सक्सेस मिलेगा। दोस्तों नंबर वन, सारी सेटिंग्स के साथ एक चैनल आपको बनाना होगा। यानी कि दोस्तों YouTube चैनल्स की कुछ सेटिंग्स होता है, इस सेटिंग्स के साथ आपको कम्प्लीटली एक चैनल बनाना होगा। चैनल बनाने के लिए इस चैनल पर वीडियो अवेलेबल है, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। जब तक आप एक चैनल सही तरीके से नहीं बना पाते हो सारी सेटिंग्स के साथ, तब तक दोस्तों आप YouTube पर कम दिनों में सक्सेस आपको नहीं मिलेगा। दोस्तों नंबर टू, YouTube पर कंसिस्टेंसी आपको मेंटेन करना होता है। कंसिस्टेंसी क्या होता है? देखिए, YouTube पर एक चैनल क्रिएट करने के बाद YouTube पर वीडियो अपलोड करना होता है। तो दोस्तों जब आप वीडियो अपलोड करते हो, एक टाइम वीडियो अपलोड करते हो, एक डेट के साथ आप वीडियो अपलोड करते हो, तो डेली आपको उसी डेट उसी टाइम के साथ आपको वीडियो अपलोड करना है। जैसे कि अगर आपने आज एक वीडियो अपलोड किया है, कल अपलोड नहीं किया है, परसों अपलोड नहीं किया है, उसके बाद फिर से एक वीडियो अपलोड किया है, तो इसी को कहा जाता है कंसिस्टेंसी मेंटेन। अगर आप हफ्ता में दो वीडियो अपलोड करते हो शाम सात बजे, तो आपको हफ्ता में दो वीडियो अपलोड करना चाहिए शाम सात बजे। अगर आप हफ्ता में सात वीडियो अपलोड करते हो, यानी कि डेली एक वीडियो अपलोड करते हो, तो आपको डेली एक वीडियो अपलोड करना चाहिए। इसको कहा जाता है कंसिस्टेंसी मेंटेन। उसके बाद दोस्तों आप YouTube पर कम दिनों में सक्सेस आपको मिलेगा। दोस्तों नंबर थ्री, YouTube थंबनेल अट्रैक्टिव होना चाहिए। दोस्तों YouTube थंबनेल अट्रैक्टिव क्या होता है? दोस्तों देखिए, ये वीडियो आपने क्लिक किया है जो पोस्टर देखकर, यानी कि इसको कहा जाता है थंबनेल। इस थंबनेल को अट्रैक्टिव करना चाहिए, तभी जाके ज़्यादातर ऑडियंस आपके वीडियो पर क्लिक करेंगे और आपको व्यूज़ मिलेगा, और जितना ज़्यादा व्यूज़ मिलेगा उतना आपकी चैनल ग्रो करेगा। इसके लिए दोस्तों आपको एक अट्रैक्टिव थंबनेल बनाना पड़ेगा और वीडियो के साथ एक अट्रैक्टिव थंबनेल आपको सेट करना होता है, तभी जाके दोस्तों आप कम दिनों में YouTube पर आपको सक्सेस मिलेगा। दोस्तों नंबर फोर, YouTube पर सही तरीके से वीडियो अपलोड करना होगा। YouTube पर वीडियो अपलोड करने की सही तरीका क्या होता है?
देखिए, एक वीडियो अपलोड करने के साथ ही साथ आपको तीन चार काम करना होता है। जैसे कि एक थंबनेल सेट करना होता है, एक टाइटल लिखना होता है, एक डिस्क्रिप्शन लिखना होता है, एक टैग लगाना पड़ता है। दोस्तों, ये सारे चीज़ आपको रिचार्ज करके आपकी वीडियो पर डालना होगा, तो भी जाके आपकी वीडियो जो है, वीडियो की एसईओ कंप्लीट होता है। और जब वीडियो की एसईओ कंप्लीट होता है तो अब दोस्तों आपकी वीडियो रैंक करने में काफ़ी मदद करता है, यानी कि YouTube ने आपको ज़्यादातर सपोर्ट करता है और आपकी वीडियो वायरल होने का चांस रहता है। तो भी जाके दोस्तों आप YouTube पर कम दिनों में आपको सक्सेस मिलेगा। दोस्तों नंबर फाइव, वीडियो में ऑडियंस को बोलने की तरीका। वीडियो में ऑडियंस को बोलने की तरीका क्या होता है? दोस्तों देखिए, जब आप वीडियो शूट करते हो, वीडियो शूट करते समय आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आप उस वीडियो पर जो भी आप बताना चाहोगे सिर्फ उतना ही आपको बताना है, फालतू बातें नहीं करना है। अगर आप लोग एक बात फालतू बात करते हो वीडियो में, मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना है, मेरा वीडियो को शेयर करना है, मेरा वीडियो को लाइक करना है, मेरा वीडियो को एक प्यारा सा कमेंट करना है। अगर आप शुरुआत में फालतू बातें करना शुरू करते हो तो आपकी वीडियो ऑडियंस ने पसंद नहीं करता है। जब आप वीडियो शूट करना शुरू करते हो तो शुरुआत में जो भी उस वीडियो के थ्रू इंफॉर्मेशन ऑडियंस को देना चाहते हो, ऑडियंस को इंफॉर्मेशन देना शुरू कीजिए, अदरवाइज फालतू बातें नहीं करना है। यानी कि इसको कहा जाता है वीडियो में ऑडियंस को बोलने की तरीका। ऑडियंस को आपके साथ कनेक्ट करना है, यहाँ फालतू बातें नहीं करना है। तो दोस्तों ये पांच पॉइंट याद रखना है और आप YouTube पर काम करना है। दोस्तों कम दिनों में आपको YouTube पर सक्सेस जरूर मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट किसी एक अनदर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।